si भर्ती को लेकर लगातार युवा है जो अभ्यर्थी है वो संघर्षरत हैं कि ये रद्द हो। उसी की चर्चा करने के लिए हमारे साथ अभी विकास बिधूड़ी है, जिन्होंने कुछ दिन पहले भी विरोध प्रदर्शन किया था, पानी की टंकी पे चढ़े थे, किरोड़ी लाल मीणा आए, फिर इनको वार्ता की, फिर इनको उतारा और आज फिर एक बार फिर हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद है। सर, si भर्ती को लगातार आप संघर्षरत हैं कि ये रद्द हो, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हो पाया है। आगे क्या रणनीति रहेगी? आज कैबिनेट मीटिंग भी है।
सर, की कैबिनेट मीटिंग निरंतर तारीख दर तारीख आगे बढ़ रही थी। आज मुख्यमंत्री जी ने कैबिनेट मीटिंग की घोषणा की है और आज शाम को पाँच बजे कैबिनेट मीटिंग होनी है। हमें पूरी उम्मीद है भजनलाल सरकार से कि जो इतने लंबे समय से तीन सालों से पूर्ववर्ती सरकार ने भी इस पर पर्दा डाला, अब भजनलाल सरकार इस पर फैसला करे, युवाओं के हितों में न्याय करे और जिस बात को एसओजी और पुलिस मुख्यालय और सरकार के महाधिवक्ता ने स्वीकारा है उसी बात को आगे बढ़ाते हुए भजनलाल सरकार इस पर भर्ती रद्द का फैसला ले, युवाओं के हितों में न्याय प्रदान करे। इसे देखते हुए हमने आज ट्विटर पर भी, सोशल मीडिया पर भी सब जगह ट्रेंड चलाया हुआ है कि कैबिनेट में si भर्ती रद्द करो। तो मुख्यमंत्री जी को इस पर फैसला लेना चाहिए और सबकी राय, सबकी सहमति हो चुकी है। बड़े-बड़े अधिकारी, सरकार की एजेंसियां इस बात से सहमति जता चुकी है कि वास्तव में पेपर लीक हुआ है। तो इन युवाओं की सर एक ही मांग है और मुख्यमंत्री जी से आज पूर्ण उम्मीद है हमें कि आज जो शाम को बैठक होगी उसमें निश्चित रूप से फैसला हमारे पक्ष में होगा।
लगातार आप संघर्ष कर रहे हैं, पहले पानी की टंकी पे भी आपने विरोध प्रदर्शन किया, किरोड़ी जी भी आए, उन्होंने आपको उतारा, वार्ता करी, फिर भी रद्द नहीं हो रही। अब आगे आप क्या स्ट्रेटेजी अपना रहे हैं, आगे क्या रणनीति है? क्योंकि आज कैबिनेट मीटिंग है, आगे उसके अलावा अगर नहीं हो पाता तो आगे क्या रणनीति है?
सर, निरंतर हम तो सरकार को चेता रहे हैं, हमारा विरोध प्रदर्शन भी जाहिर कर रहे हैं। टंकी से पहले भी हमने बहुत सैकड़ों प्रदर्शन किए, टंकी पर चढ़े तो डॉक्टर साहब ने भी आश्वस्त किया, सरकार का एक मंत्री है जिसका जमीर जिंदा है, जो ये चाहता है कि इन युवाओं के साथ न्याय होना चाहिए। बाकी लोगों ने भी वादे किए थे लेकिन वो आज वादों से मुकर रहे हैं। सरकार ने भी अपना मैनिफेस्टो में वादा किया था कि हम युवाओं के लिए si भर्ती पर बड़ा फैसला करेंगे। जोगाराम जी पटेल साहब ने भी कहा था कि एक हफ्ते के अंदर हम इनको गुड न्यूज देंगे, लेकिन वो हफ्ता कितना लंबा खिंच गया। माननीय संयोजक साहब, कमेटी आपने बना ली, अगर कमेटी की रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं करनी थी, कमेटी की रिपोर्ट के बाद अगर सरकार को कोई फैसला नहीं लेना था तो आखिर वो कमेटी बनाई क्यों? हमें एक ही मांग है कि सब सारी चीजें हो चुकी है, सब कुछ स्पष्ट है सरकार के सामने। हमें लगता था कि सरकार उपचुनाव में फैसला नहीं ले रही थी, उपचुनाव के बाद सरकार इस पर एक बड़ा निर्णय लेगी। तो माननीय मुख्यमंत्री जी, अब उपचुनाव भी हो चुके हैं, अब सब कुछ आपके पक्ष में है, सारे फैसले आपकी टेबल पर हैं, तो आप इस भर्ती प्रक्रिया का आज जो कैबिनेट की मीटिंग में उस, उसमें फैसला लें और इन युवाओं को न्याय प्रदान करें, ताकि बीजेपी सरकार का एक संदेश जाए इन युवाओं में, मोदी जी की गारंटी का एक मैसेज जाए कि जो सरकार ने भर्ती परीक्षाओं के लिए जो वादे किए थे, पेपर लीक के मुद्दों पर जो वादे किए थे, उनको भर्ती परीक्षाओं को रद्द कर कर सरकार पेपर लीक माफियाओं के खिलाफ एक कड़ा संदेश दे और आगामी भर्ती परीक्षाओं में एक नजीर पेश करे।
सर, किरोड़ी लाल जी मीणा उस दिन हमें आए थे और उन्होंने आश्वस्त किया था कि मैं 2021 में भी तुम्हारी पूर्ववर्ती सरकार में भी मैं तुम्हारे लिए लड़ा था। और ये सच बात है कि पिछली कांग्रेस कार्यकाल में भी अगर विपक्ष में कोई एक शख्स था ना जिसको इस पार्टी को मजबूत करने का काम किया, बीजेपी में और कोई ग्राउंड पे किसी ने काम नहीं किया, एक मान एकमात्र सदस्य किरोड़ी लाल जी बढ़ चढ़कर आगे आए थे, विपक्ष की पूर्णतया भूमिका निभाई थी। और आज वो व्यक्ति कई बार सैकड़ों बार मुख्यमंत्री जी को कह चुके हैं, वो कहते हैं कि मैं अगर ज्यादा भी कहता हूं तो सरकारें नाराज हो जाती है, लेकिन हमें तो फिर भी उस व्यक्ति पर पूरा भरोसा है। उनके भाई भले चुनाव हार गए हों, लेकिन बड़े जनाधार वाले नेता हैं और शुरू से युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, किसानों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। तो हमें पूर्ण उम्मीद है बाबा हमारी बात को आज कैबिनेट में रखेंगे, कैबिनेट में जाएंगे, मजबूती से हमारा पक्ष रखेंगे और मुख्यमंत्री जी से इस, इस भर्ती परीक्षा पर आज बड़ा फैसला करवाएंगे।
तो ये थे विकास बिधूड़ी जिनसे हमने चर्चा की, आगे क्या नीति रहेगी ये बता रहे हैं कि अगर आज कैबिनेट मीटिंग है, इनको बड़ी उम्मीद है कि आज इस बात पर भी कुछ फैसला आ सकता है। कैमरा पर्सन उमाकांत के साथ मैं अभिषेक, जयपुर।